असलामों अलाइकूं और रखमतुल्लाहिव बरकातूं प्यारे बच्चों आपको पता शर्च चुका है कि जब गाउं शहेर मिलते हैं तो तालुगा बनता है और जब कई तालुगे मिलते हैं तो उनसे जिला बनता है अब हम बढ़ते हैं आगे की तरह कि अगर बहुत सारे जिले मिले तो क्या बनेगा शाबस जब बहुत सारे अजला मिलते हैं तो इनके मिलने से बनती है रियासत क्या बनती है रियासत तो प्यारे वच्चों अब हम रियासत महराश्ट के नक्षा का मुतालिया करेंगे इस नक्षे में हम देखेंगे कि रियासत महराश्ट में कौन कौन से अजला शामिल है तो शुरू करते हैं शुमाल की जानिक से यहां पर नंदूरबार पहला जिला यहां दिया हुआ है नंदूरबार फिर धूल्या नासी ठाना अहमदनगर पूना राइगर रतनागिरी सतार सांगली, कोलापूर, सिंदू दूर्ग, सोलापूर, उस्मानाबार, लातूर, पर्भनी, बीर, जानना, औरंगाबाद, बुल्डाना, हिंगोली, वाशिम, अकोला, जलगाउ, धूल्या, अम्रामती, एवतमहिल, वर्धा, नापूर, चंद्रपूर, भंडारा, गोंदिया और गढ़ चिरोजी, ये तमाम अजला रियासते महराश्ट्र में आते हैं, प्यारे वच्चों, इसी तरह, जब हम इस रियासत की सरहत को देखें, तो इसकी सरहत से मजीद रियासते जुडिवी हैं, अगर हम इस जानित देखें, तो यहां रियासते गुजरात, जो के हमार रियासते महराश्ट से जुडिवी हैं, उपर की जानित मध्य परदेश, शिमाल की जानित मध्य परदेश हमारी रियासते महराश्ट से जुडिवी हैं, जिनूब की जानित आंधरा परदेश, और यह भी जिनूब हैं, यहां भी जिनूब की जानित करनाटा हमारी रियासत महाराश्ट से जुड़ी है इस तरह मगरिब में जब हम आएं तो रियासते महाराश्ट का ये हिस्सा बहिरे अरफ से जुड़ा हुआ है और यहां पर समुंदरी इलाका है इसलिए इसके कदर को भी या इसका रंभी पानी की तरह आस्मानी करके दिखाया जाता है ताके इसके घर लगराश्ट से जुड़ा है ये कि दो कर दो